good evening students last lecture में मैंने आपके साथ discuss किया था कि module को import किस तरीके से करते हैं module import करने का मैंने आपको एक तरीका बताया था आइए होब आपको अच्छे से समझ में आया होगा अब हम module import का दूसरा तरीका आपके साथ देखते हैं python's from statement पाइथन फ्रॉम इस्टेटमेंट लेट्स लेट्स अगर सपोज आपके पास एक मोड्यूल है यह इंपोर्ट करने का जो सेकिंड वे है फ्रॉम इस्टेटमेंट इसका क्या मतलब है पहले तो मैं आपको यह बताब दियर स्टेटमेंट सपोज आपके पास एक मोड्यूल है लास्ट वाला एक्जाम्पल ही आपके साथ डिसकस कर रहा हूँ आपने मोड्यूल बनाया था area.py इस मोड्यूल के अंदर area मोड्यूल के अंदर आपने सरकिल का area define किया था function के रूप म कोई particular user है सपोज मैं हूँ मुझे सरकिल का area एक्सिस करना है या मुझे सरकिल का area और rectangle का area एक्सिस करना है या मुझे सरकिल का area और square का area इन दोनों को एक्सिस करना है या तो अगर सपोज आपके पास 10 member की team है तो 10 member की team में से यह हो सकता है कि कोई member सारे मोड्यूल से एक्सिस करें, हो सकता है कि कोई दो module access करें, हो सकता है कि कोई तीन module access करें, तो ये सबकी requirement पर depend करता है, तो अगर आपको एक module में से किसी भी particular function को access करना है, तो by using from statement, you can do this feature, this functionality, इस तरीके से आप import करेंगे आप from module name जैसे suppose आपको circle का area ही चाहिए, suppose मैं हूँ, मुझे एक module को access करना है, लेकिन मुझे सिर्फ circle का area चाहिए, लेकिन मैंने module में जो मैं module import कर रहा हूँ, जैसे module import कर रहा हूँ, import area इस module में मैंने सारे के सारे function define कर रखे है सारे के सारे functions define कर रखे है, लेकिन लेकिन मुझे तो सिर्फ circle का area ही चाहिए तो मैं क्या करूँगा मैं लिखूँगा from module name import function name from module name import function name जैसे यहाँ पर मुझे सिर्फ circle का area चाहिए मैं एक application user हूँ मैं एक user हूँ और मुझे सिर्फ circle का area चाहिए तो मैं क्या लिखूँगा from module name module name क्या है मेरा area मुझे क्या चाहिए circle का area तो मैं लिखूंगा import और circle area तो मैं लिखूंगा circle area तो मुझे क्या चाहिए सिर्फ circle का area चाहिए तो मैं उसी particular चीज को access करूँगा जो मुझे चाहिए तो by using from statement you can do you can use this picture from module का नाव import function का नाव अगर आप इसे run करने की कोशिश करेंगे सपोज आप इसे यहाँ पर run करेंगे तो run करने के बार यह आपको error display करेगा यह देखिए इसने कहा name area is not defined sorry name area is not defined एक मिनट है कि कि अब आप क्या करेंगे आप जैसे कि मैंने आपको बस्ट बताया कि अगर आपको किसी particular module किसी particular function को access करना है तो आप क्या करेंगे उस particular function को ही आपको क्या करना है इंपोर्ट करना है तो आपको लिखना है from area import circle area क्योंकि आप क्या करना चाह रहे हैं सर्किल के area को ही आपकी requirement है लेकिन आपके module के अंदर कितने function defined है इन function जिसमें circle का area भी है जिसमें square का area भी है और जिसमें rectangle का area भी है हो सकता है कोई एक ऐसा module है जिसमें 10 figure के area और perimeter हो हो सकता है कोई एक ऐसा module हो जिसमें 10 shapes हो और उसमें से आपको सिर्फ दो ही shape की requirement हो तो आप अगर आप किसी भी particular feature को access करना चाहते हैं module में से अगर आप एक module में से किसी particular functionality को access करना चाहते हैं तो आपको उस particular functionality को mention करना पड़ेगा कैस तरह से from module का नाम import उस particular function का नाम लिखना पड़ेगा आपको जिसको आप access करना चाहते हैं अब आपको क्या करना है अब आपको जैसे circle का area चाहिए तो आप यहां पर हता दीजिए अब area की जोरत नहीं है अब module name की जोरत नहीं है without module name आपको access करना है without module name आपको access करना है अब आप इसे run करेंगे run करने के तो में बाद जब आप इसे run करेंगे तो यहाँ पर यह कहेगा square area is not defined square area is not defined क्यों कहरा है square area is not defined क्योंकि आपने import करा है कौन सा module आपने import करा है सिर्फ circle area आप functionality किसकी use करना चारे हो? सिर्फ circle area की use करना चारे हो इसलिए जब आप circle area की functionality को use करना चारे हो तो definitely वो यहाँ पर error शो करेगा तो आपको क्या करना पड़ेगा? इन दोनों को हटाना पड़ेगा यहाँ से remove करना पड़ेगा अब आप देख सकते हैं आप सिर्फ circle area की functionality को use करना चारे है आप सिर्फ circle का area calculate करना चारे है उस module के अंदर से जिसके अंदर तीन function define है उसमें से सिर्फ और सिर्फ आप circle का area ही define करना चारे है तो आपको क्या लिखना है? from module का नाम, import उस function का नाम जिस particular function का area आप calculate करना चाहते हैं तो अब मैं calculate करना चाहता हूँ circle का area तो मैं यहाँ पर define कर रहा हूँ circle का area और direct अब आपको क्या करना है अपने function को call करना है अब directly जब आप अपने function को call करेंगे तो आपको यहाँ पर circle का area मिल जाएगा अगर आप यहाँ पर dimensions को change करेंगे जैसे suppose 2 की जबे 4 कर देंगे अब आ आपको यहाँ पर circle का area मिल जाएगा जब आप circle के radius 4 पास करेंगे तो आपका circle करेंगे 50.24 क्योंकि आपने area module बना कर रग दिया है आपको क्या करना है just उस module को access करना है आपने क्या करना from area import circle area क्योंकि आपको स्रिफ circle का area ही चाहिए तो एक module में से अगर आप किसी भी particular function को access क करना चाहते हैं तो आपको उस particular function को महाँ पर import के साथ mention करना पड़ेगा यह चीज़ ध्यान रखिए और जब आप function को call करेंगे तो function को call करने के लिए आपको module के name की जोरत नहीं है without module name आप function को directly call कर सकते हैं जैसे आपको यहाँ पर यह लिखने की जोरत नहीं है एरिया डॉ पाई सिर्फ आप क्या लिखेंगे circle area क्योंकि अब यह module को पहचाने का नहीं यह जो आपका यह application program है user1.py अब यह उस area module को नहीं पहचाने का यह पहचाने का किसको circle के area को पहचाने का इसको पहचाने का circle के area को पहचाने का अगर आप लिखते import area तब आपको क्या करना को अगर access करना है तो module के नाम के साथ access करोगे लेकिन अगर आप किसी भी particular function को access करना चाहते हो तो आपको उस particular function को import के साथ mention करना पड़ेगा from area import circle का area import circle underscore area तो अब आपको जब circle underscore area वाले function को call करेंगे तो अब आपको module का नाम mention नहीं करना है that means you don't have to write area dot circle area क्योंकि अब directly आपको circle area को ही use करना है now this application will not recognize your area module it will recognize your only circle area function तो आपको simply क्या करना है circle underscore area function यहाँ पर mention करना है I hope आपको समझ में आ गया होगा suppose आपको आप क्या चाहिए circle का area और rectangle का area चाहिए तो आपको यहाँ क्या लिखना पढ़ेगा rectangle underscore area उस function का नाम लिखना पढ़ेगा जिस function का जिस function को आप use करना चाहते है अब आप उस function को खोल करेंगे rectangle underscore area यहाँ पर आप dimensions पास करेंगे dimensions है 5 और 9 तो dear student when you run this program when you run this program तो आपके यहाँ पर आपका circle का area 50.24 और rectangle का area 45 क्योंकि length आपने क्या पास करी 5 और breath आपने क्या पास करी 9 तो 5 नाइंजा 45 तो dear student it depends on the application user which functions he want to be access the function the function he want to be access the particular function which he want to be access you have to mention you have to import that particular function from area module you have to write from area import that particular function name which he want to be access which he want to be access तो इससे आपके प्रोग्राम की complexity और ज़्यादा reduce हो जाती है क्योंकि अगर आप पूरे module को import कर रहे हैं अपने application में तो definitely उसका runtime execution बढ़ जाता है लेकिन आप किसी particular function को ही अगर आप को import करना है अगर आप किसी particular function को ही आपको access करना है तो आप उस module में से उस particular function को का नाम mention करिए और आप उस particular function को directly call कर सकते है वो function एक भी हो सकते है दो भी हो सकते है तीन भी हो सकते है It is your choice तो जिस जिस function को आप access करना चाहते है उस उस particular function को आपको import के साथ mention करना पड़ेगा और इसी चीज को मैंने हाँ पर समझा रखा है आप आप देखिए मैंने हाँ पर लिख रखा है from area, import circle area और square area मुझे मेरा module में कितने functions थे? तीन लेकिन मुझे requirement कितनों की है? दो की circle area, square area तो मैंने कह लिखा from area, import circle area और square area तो मैं इसको directly access कर सकता हो अब हम बात करेंगे धड़की तीसरा बेगा तीसरा बेगा import start, import asterisk statement can be used to import all names from a module into the current calling namespace module तो आपने क्या लिखा? from module name import start import start का मतलब है कि सारे के सारे function क्या हो जाएंगे आपके directly आपके module के अंदर access हो जाएंगे जैसे आपको यहां लिखना है from area import start from area import start अब जब आपने लिख दिया import start तब आप circle का area rectangle का area square का area और अगर आपके पास चार या पांच और भी उस module के अंदर shapes होती तो directly सारे के सारे function वो इस current module के अंदर आ जाएंगे ठीक है तब आपको क्या करना पड़ेगा अब आप directly यहां पर लिख सकते है print square area square area आपने यहां पर पास करा a dear student now when I run this program तो आप देख सकते है square area is not defined यहां पर s q u a r e आएगा u a r e तो when I run this program when I run this program now you can see the area of circle is 50.24 the area of this rectangle is 45 the area of square is 64 क्योंकि मैंने यहां पर pass क्या करा है 8 पास करा है तो 8 का square 64 तो मैंने यहां पर क्या लिखा मुझे सारे function को axis कर रहा है तो सारे function को axis करना है तो मैंने लिखा from area import start तो जब मैं import start करूँगा तो मेरे सारे के सारे function directly axis हो जाएंगे अब मुझे module के नाम के साथ उनको call करने की जोरत नहीं है आपने देखा होगा मैंने जब पहला तरीका बताये था तो पहले तरीके में मैंने लिखा था import area तो जब मैंने import area करा था तो मैंने अपने module को import करा था मैंने क्या करा था अपने module को import करा था और module को import करने के बाद उस module के किसी भी function को मैं call कर रहा था तो कैसे कर रहा था module के नाम के साथ कर रहा था module के नाम के साथ कर रहा था जब मैंने आपको पहला way बताया था import करने का तो पहले way में मैंने import करने में मैंने क्या बताया कि मैंने लिखा import area तो जब आप इसी module को पूरे module को import करते हैं तो import करने के बाद उस module के किसी भी particular function को access करने के लिए आपको module के नाम के साथ उस particular function को access करना पड़ता है module का नाम dot function का नाम ठीक है लेकिन जब आप import star लिखते हैं कि from area area से import star का मतलब है सारे के सारे function को directly access कर सकता हूँ अब मैं without mentioning the name of the module dear student अब इस वाले program में मुझे ये लिखने की जोड़त नहीं है area dot circle area area dot rectangle area area dot square area अब मैं directly without mentioning the name of the module अब मैं directly function को call कर सकता हूँ तो अगर आपको पूरे module को import करना है तो आप पहले वाला तरीका यूज़ कर सकता है import area लेकिन आप अगर पूरे module को import कर रहे हैं तो पूरे module को import करने के बार आपको उस module के किसी भी particular function को call करना है तो कैसे करेंगे module के नाम के साथ करेंगे नमबर दो दूसरा तरीका में मैंने आपको क्या बताया अगर आप module में से किसी particular function को use करना चाते है तो आपको क्या लिखना है from area import और जिस function को आप access करना चाते है वो एक है या दो है या तीन है या चार है तो उन्हें कोमा लगा कर आप mention कर दीजिए तो के बर उसी उनी function को आप अपने प्रोग्राम में access कर सकते है उसमें भी आपको module का नाम लिखने की जोड़त नहीं है और अगर आप अपने सारे module अगर आप अपने सारे function को directly access करना चाते है तो module से तो आपको लिखना है from area import star और जब आप अपने उसमें import करते हैं तो आप अपने function को directly call कर सकते हो क्या कर सकते हो आप अपने function को directly call कर सकते हो आपको module के नाम के साथ call करने की जोड़त नहीं पड़ी आई वो ये तीनों तरीके आपको समझ में आ गए होंगे तो dear student तो अभी तक आपने के में देखा कि मैंने आपको module import करने के तीन तरीके बताए पहला तरीका मैंने आपके साथ discuss करा दूसरा तरीका मैंने आपके साथ discuss करा module alias module alias का क्या मतलब है module alias का मतलब है dear student कि मैं आपको बता देता हूँ इसका क्या मतलब है जैसे मैं आपको first तरीका देखे जब मैं आपको first तरीका बता रहा था इसमें मैं module को import कर रहा हूँ अब मैं आपके साथ first तरीका लेके चलता हूँ यहां पर लिखेंगे एरिया मैंने क्या करा पूरे मोडिूल को इम्पोर्ट करा अब जब मैं पूरे मोडिूल को इम्पोर्ट करूँगा मैं इसे रन करूँगा तो तो definitely error show करेगा क्योंकि क्यों Error show करेगा क्योंकि इसमें का Circle area is not defined तो आपको क्या करना पड़ेगा, क्योंकि आपने module को क्या करा है, import करा है, तो जब module को आप import कर रहे हैं, तो इस module के किसी भी function को अगर आप access करना चाहते हैं, तो आपको module के नाम के साथ access करना पड़ेगा, तो आपको कैसे करना पड़ेगा, area.circular area, area.square area, that means जब आप पूरे module को import कर रहे हैं, और उस module के किसी भी function को अगर आपको access करना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको module के नाम के साथ उस particular, किसी भी function को access करना पड़ेगा, उस module के, module के नाम के साथ, ठीक है, अब ये module alias का क्या मतलब है, module alias का मतलब है, dear student, कि जब भी आप किसी module को import करते हैं, तो import करने के बार, आप उस module को कोई alternative name दे सकते हैं, जैसे, मैंने लिखा, import area as, import area as, s, अब मैंने इस area को एक alternative नाम दे दिया, s, अब मैं जब भी इस module के किसी भी particular function को call करूँगा, तो आप मुझे module का नाम लिखने की जोर्थ नहीं है, अब मैं, जो मैंने उसका alternative name दिया है, अब वो उसी के साथ call होगा, that means, अब मैं यहाँ पर direct क्या लिखूँगा, s.circular area, s.rectangle area, s.square area, that means, यह एक तरीके से क्या कर सकता है, एक तरीके से इसका क्या नाम है, एक तरीके से इसका काम है, आपके time को कम करना, module alias का मतलब है, कि आप अपने module का कोई भी alternative name दे सकता है, जो short हो, suppose, आपने कोई एक ऐसा module बनाया, जिसका नाम थोड़ा सा बड़ा है, और जब आप उस module के अंदर, अगर मालीजे 10 function है, और 10 के 10 function को आपको call करना है, तो definitely 10 के 10 function module के नाम के साथ access होंगे, और आपको हर बार module का नाम लिखना है, अगर आप चाहते हैं कि module का नाम लिखने की बज़ाए, कोई ऐसा short hand notation हो, उसके साथ function को अगर access करें, तो उसके साथ अगर आप अपने function को call करें, तो आपका time कम हो जाएगा program लिखने का, तो आप अपने module को alternative नाम दे सकते हैं, इसे ही हम बोलते है, module aliasing, तो dear student, आपने देखा, यहाँ पर मैंने जो area module था, इसको मैंने नाम क्या दे दिया, अब मैं इस module के जितने भी function को call करूँगा, उन function को call करने के लिए, मैंने जो alias word use किया, alias जो मैंने use किया है, उसका use करूँगा, इसका use करूँगा, और मैंने यहाँ पर area को क्या alias use किया है, area के लिए s use किया है, तो मैं s का use करूँगा, अगर suppose मैंने यहाँ पर लिखा area, कि डिया सपोज मैंने हाँ पर इयरिया डियों सबसी अब मैं इसे रन करता मैं तो यह नाम क्या क्या एरर देगा क्योंकि आप module का नाम क्या हो गया है S हो गया है क्या हो गया है S हो गया है आपने module को अपने प्रोग्राम में इंपोर्ट करा और इंपोर्ट करने के बाद उस module का एक शोट हैंड नोटेशन दे दिया क्या शोट हैंड नोटेशन दे दिया Suppose मैं हूँ, मैंने एक ऐसा module design किया है, जिसका नाम थोड़ा सा बड़ा है, और उस module के अंदर 10 function है, तो जब आप मेरे module को import करोगे, तो मेरे module के किसी भी function को call करने के लिए, आपको मेरे module का नाम यूज करना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन आप चाहते हो, कि मुझे, कि आपको मे मेरे module को import करने के बाद, आप उस module को कोई भी shorthand notation दे सकते हो, जो आप चाहते हो, फिर आप मेरे module का नाम यूज करके, directly उस shorthand notation का ही use करोगे, और वोही shorthand notation आपके module के लिए use होगा, and it says your time to writing your program, I think this is the best way, I hope आपको समझ में आ गया होगा, कि module alias क्या होता है, module alias is nothing, it is just the alternative name of your module, when you write, when you import a module in your program, you can just give a alternative name to your module, and when you call the functions of that particular module, you will call that functions with the alias name, not the module name, क्योंकि अब module name recognize नहीं होगा, अब जो आपने उसको alias name दिया है, अब वो उसी के नाम से पहचाना जाएगा, आपके अपने application, program में, जो भी आप shorthand notation उस module को दोगे, I hope, आपको ये चीज समझ में आगई होगी, तो dear student, आज मैंने आपके साथ discuss करा, module के import करने के दो और तरीके आपके साथ discuss किये है, अगले lecture में हम इसी को आगे continue करेंगे, इसमें practical programming आपके साथ discuss करेंगे, अब तक के लिए thank you very much, have a nice day, take care, stay safe, stay